हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel UP success classes पर। तो दोस्तों, आज हम लेके आ चुके हैं ठोस अवस्था का भाग थ्री। जैसे कि हमने पिछले भाग में आपको दो पार्ट करा दिए थे। एक कराया था आपको, क्या कहते हैं, पीछे का आयनिक ठोस तथा सहसंयोजक ठोस अथवा जालक ठोसों के बारे में। अब हम उनका तीसरा पार्ट आणविक ठोस तथा आणविक ठोस के बारे में पढ़ेंगे। तो आणविक ठोस क्या होते हैं? बेसिकली बेसिकली इनको हम जानें कि वे ठोस जिनके अवयवी कण अणु होते हैं उन्हें आणविक ठोस कहते हैं। आप इनके नाम से ही इनका परिचय समझ गए होंगे, आणविक ठोस, इनके नाम से ही इनका मालूम पड़ रहा है। तो वे ठोस जिनके अवयवी कण अणु होते हैं आणविक ठोस कहलाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हम कहें H two O, H two hydrogen gas और एच टू ओ आदि। अब हम बात करेंगे इनका चौथा पार्ट, धात्विक ठोस। आप इनके नाम से ही समझ गए होंगे धात्विक ठोस। तो ऐसे ठोस जिनके अवयवी कण धातु होते हैं धात्विक ठोस कहलाते हैं। यानी कि ऐसे ठोस जिनके अवयवी कण धातु होते हैं धात्विक ठोस कहलाते हैं। यह और धातु जितने भी होते हैं सारे के सारे विद्युत के सुचालक होते हैं, आपने पिछली क्लासों में पढ़ा होगा दोस्तों। अब इनका हम उदाहरण ले सकते हैं, सोना, चांदी, पीतल, लोहा आदि बहुत चीज़ें होती हैं वैसे। अब हम आगे पढ़ेंगे अपनी अगली हेडिंग, एक्स किरण विवर्धन क्या होता है। एक्स किरण विवर्धन, ठीक है। तो यह वह विधि है जिसके द्वारा ठोसों की क्रिस्टलीय संरचना का अध्ययन किया जाता है। यानी कि अगर हमें किसी ठोस का क्रिस्टलीय संरचना का अध्ययन करना है या उसके बारे में जानना है तो हमें एक्स किरण विवर्धन विधि का उपयोग करना पड़ेगा। अब हम आएंगे कि क्रिस्टल क्या होते हैं। तो क्रिस्टलीय संरचनात्मक इकाई जैसे कि परमाणु, अणु या आयन को नियमित व्यवस्था में एक निश्चित क्रम में जुड़ने से बनता है। यानी क्रिस्टल जो होता है वह संरचन संरचनात्मक इकाई यानी कि संरचनात्मक इकाई यानी कि परमाणु अथवा इनको परमाणु को नियमित व्यवस्था में एक निश्चित क्रम में जुड़ने से बनता है। यानी कि अगर कोई क्रिस्टल अपन को बनाना है तो उस परमाणु अथवा अणुओं को नियमित व्यवस्था में एक निश्चित क्रम में जोड़ना पड़ेगा, तब वह एक क्रिस्टल बन पाएगा। अब हम पढ़ेंगे अपनी अगली हेडिंग, त्रिविनिमय जालक अथवा क्रिस्टलीय जालक क्या होते हैं। तो त्रिविनिमय यानी कि थ्री डी हम इनको कह सकते हैं। थ्री डी में क्रिस्टलीय इकाइयाँ जैसे परमाणु, अणु अथवा आयन को नियमित व्यवस्था को क्रिस्टल जालक अथवा त्रिविनिमय जालक कहते हैं। यानी कि अगर हम किसी थ्री डी में परमाणु अथवा आयन को, अणु परमाणु आयन को अगर नियमित व्यवस्था में रख देते हैं या बना लेते हैं तो उस संरचना को क्या कहते हैं, उस संरचना को हम त्रिविनिमय जालक या क्रिस्टल जालक कह सकते हैं। अब इनके कुछ नोट पॉइंट हैं दोस्तों।
जैसे कि त्रिविनिमय जालक का प्रत्येक बिंदु परमाणु अथवा अणु को प्रदर्शित करता है, ठीक है। अब हम अगला एक और पॉइंट है इसका कि त्रिविनिमय जालक का एक बिंदु, एक प्रत्येक बिंदु सदैव जालक के अन्य बिंदुओं से बिल्कुल समान होता है। यानी कि त्रिविनिमय जालक का प्रत्येक बिंदु संपूर्ण जालक के अन्य बिंदुओं से बिल्कुल समान होता है। यानी कि अगर माना कि पहला बिंदु टू है तो उसके जितने भी बिंदुओं होंगे वो टू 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 कर करके होंगे, यानी कि सारे बिंदुआं समान होंगे। अब कुछ क्रिस्टलीय दोष होते हैं, जैसे मुख्यतः दो प्रकार के दोष होते हैं, एक होते हैं रस समीकरण मितीय दोष, इनके अंदर भी यह भी मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। तो आज हम इन चारों के बारे में बात करेंगे, आपको अगली वीडियो में इन इसका दूसरा मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम रस समीकरण मितीय, पहले रस समीकरण मितीय में पहले दोष को जानेंगे। ये पहला दोष होता है आपका रिक्तिका दोष। बेसिक तौर पे इस दोष में, इस दोष में कुछ स्थानों पर अवयवी कण अपने स्थानों से हट जाते हैं। यानी कि हम माने कि जैसे ये एक बॉक्स है, इसमें ये अवयवी कण है सपोज, ठीक है ना, तो ये क्या होता है, ये अपने स्थानों से हट जाते हैं, अपने स्थानों से हट जाते हैं और उनके स्थान पर रिक्तिकाएं बन जाती हैं। यानी कि इनके स्थानों पर ऐसे रिक्तिकाएं सी बन जाएंगी। ये जब हट जाएंगे तो इनके स्थानों पर रिक्तिकाएं बन जाएंगी और इसी दोष को हम रिक्तिका दोष कह सकते हैं। और इस दोष के कारण घनत्व में कमी आ जाती है, यानी कि इस दोष के कारण, रिक्तिका दोष के कारण घनत्व में कमी आ जाती है। तो दोस्तों हम जैसे समझ सकते हैं कि जैसे एक बॉक्स है, ठीक है, इसमें ये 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 अवयवी कण है और हम इसमें से कोई अवयवी कण निकल जाता है, निकल जाता है तो उसके स्थानों पर ऐसे रिक्तिकाएं बन जाएंगी। इसी इन्हीं रिक्तिकाओं को क्या कहते हैं, इस दोष को क्या कहते हैं, रिक्तिका दोष कहते हैं। और इसके कारण क्या होता है, घनत्व में कमी आ जाती है। अब आपका दूसरा दोष अंतराकाशी दोष। इस दोष में कुछ अवयवी कण अंतराकाशी स्थानों में आ जाते हैं और इस दोष को अंतराकाशी दोष कहते हैं। और इस दोष के कारण, इस दोष के कारण घनत्व में वृद्धि हो जाती है। यानी कि इसको भी हम समझ सकते हैं, जैसे कि ये कोई एक बॉक्स है सपोज, और इसके अंदर ये ई इलेक्ट्रॉन का एक आयन है, बहुत सारे आयन है ई इलेक्ट्रॉन के, तो जो इनके बगल में ये अवयवी कण होंगे वो इनके ई इलेक्ट्रॉन यानी कि अंतराकाशी कोश में चले जाएंगे और इसके कारण क्या होता है, इनके घनत्व में वृद्धि हो जाती है और इसी दोष को क्या कहते हैं, अंतराकाशी आपका दोष कहते हैं। ठीक है, अब अपना हम अगला, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आप इसको मोस्ट इम्पोर्टेंट डाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है बोर्ड में आपके।
शॉटकी दोष। इस दोष में जितने धनायन अपने स्थान से हटते हैं उतने ही ऋणायन अपने स्थान से हट जाते हैं। यानी कि अब हम समझ सकते हैं, जैसे ये एक बॉक्स है, इसके अंदर माइनस प्लस माइनस प्लस है, यानी कि अगर एक प्लस यहाँ से हटेगा तो एक ही माइनस यहाँ से हट जाएगा। तो इस दोष को क्या कहते हैं? शॉटकी दोष कहते हैं। और यह मुख्यतः बहुत प्रकार के यौगिकों में होता है, जैसे उदाहरण N A C L, sodium chloride, A G B R, silver bromide आदि में होते हैं। ठीक है, अब इस दोष में घनत्व की कमी आ जाती है, क्योंकि जब जब आयन अपने स्थान से हट जाएंगे तो क्या हो जाएगा, घनत्व की कमी आ जाती है। ठीक है, अब इस दोष में घनत्व की कमी आ जाती है। ठीक है, वे आयनिक यौगिक, वे आयनिक यौगिक, ये दोष किनमें पाया जाता है? वे आयनिक यौगिक जिनमें धनायन अथवा ऋणायन के आकार लगभग समान होते हैं, उनमें यह दोष पाया जाता है। यानी कि वे यौगिक, यह जो शॉटकी दोष होता है वह उन यौगिकों में पाया जाता है जिनमें धनायन अथवा ऋणायन के आकार समान होते हैं, तो यह दोष उनमें पाया जाता है। अब हम अगला अपना बात करेंगे फ्रैंकल दोष। ये चौथा पॉइंट है। इस दोष में धनायन अपने स्थान से घट हटकर, अपने स्थान से हटकर, ये दोस्तों हटकर कर लेना इसको, यहाँ पे हटकर, ठीक है, हटकर अंतराकाशी स्थानों में चले जाते हैं, अंतराकाशी स्थानों में चले जाते हैं। और इस दोष के कारण घनत्व में वृद्धि कोई परिवर्तन नहीं होता। यानी कि हम सोच सकते हैं जैसे ये है धनायन आपके ऋणायन, और इधर कोई पॉजिटिव ई चार्ज है, तो ये ऋणायन इनके ई चार्ज यानी कि अंतराकाशी स्थानों पर चले जाएगा। और इससे क्या होगा, इस दोष को अपन क्या कहेंगे, आपका फ्रैंकल दोष कहेंगे। इसको आप अपना फ्रैंकल दोष कह सकते हैं। ठीक है, अब ये किन किन यौगिकों में होता है, तो वे आयनिक यौगिक जिनमें धनायन अथवा ऋणायन का आकार का आकार में अधिक अंतर होता है, यह दोष उनमें पाया जाता है। यानी कि जिनमें धनायन अथवा ऋणायन का आकार में अधिक अंतर पाया जाता है, यह दोष उनमें पाया जाता है। यह उदाहरण के लिए मुख्यतः हम ले सकते हैं ए जी सी एल या ए जी बी आर. आपको उदाहरण याद करने हैं शॉटकी और फ्रैंकल दोष के, तो आप एक याद कर लेना ज़्यादा से ज़्यादा ए जी बी आर, क्योंकि आपका दोनों बिल्कुल सेम हो जाएगा, आपको आसानी मिल जाएगी। तो मैं दोबारा समझाता हूँ इसको, इस दोष को। तो फ्रैंकल दोष क्या था आपका अपना, इस दोष में धनायन अपने स्थान से हटकर, यानी कि जो धनायन होते हैं वह अपने स्थान से हट जाते हैं, ठीक है, और किस में चले जाते हैं, अंतराकाशी स्थानों पर चले जाते हैं। और इस दोष के कारण क्या होता है कि घनत्व में कोई भी परिवर्तन नहीं होता। कई बार ये भी क्वेश्चन बन जाता है ऑब्जेक्टिव में दोस्तों कि फ्रैंकल दोष के कारण घनत्व में कमी आती है या परिवर्तन नहीं होता या परिवर्तन होता है, तो आप उस किस पर टिक करेंगे कि परिवर्तन नहीं होता, ठीक है। और ये किन यौगिकों में पाया जाता है जिनमें धनायन अथवा ऋणायन में अधिक अंतर उपस्थित होता है। और इसका आप उदाहरण देख सकते हैं क्या AgCl, सिल्वर क्लोराइड या सिल्वर ब्रोमाइड। आपको सिल्वर ब्रोमाइड याद करना है क्योंकि आपका दोनों बिल्कुल सेम हो जाएगा। तो दोस्तों ये आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो दोस्तों अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा Like Shere subscribe करें। दोस्तों एक, एक वीडियो को और रह गया ये चैप्टर, इसके बाद आपका ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। फिर हम दूसरा चैप्टर आपके लिए विलयन लेकर आएंगे जल्दी से जल्दी। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों Like Shere एंड subscribe करें अपने चैनल को, UPSUCCESCLASSES को। और अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई तो आप कमेंट करें, हम अगली वीडियो के माध्यम से आपको वो क्लियर कर देंगे। बाय दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।